नमस्कार दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि इस दुनिया को एक ही कंपनी रन कर रही है तो आप कहोगे कि कैसी बातें कर रहा है, कुछ पागल वागल हो गया है क्या? अगर मान भी लोगे तो कहोगे कि वो कंपनी या तो यूएसए की होगी या फिर चाइना की, मगर इन दोनों कंट्रीज़ में से वो कंपनी किसी भी कंट्री की नहीं है। Apple, Microsoft, Intel, Tesla, AMD की तरह हज़ारों कंपनीज तभी एग्जिस्ट करती है जब वो एक कंपनी और कंट्री एग्जिस्ट करती है। इस कंपनी के कारण ही आज ये देश वर्ल्ड में अपनी एक अलग ही इमेज रखता है। इस कंपनी पे ये पूरी दुनिया डिपेंडेंट है। कोई भी कंट्री गलती से भी इस कंट्री से दुश्मनी मोल नहीं लेना चाहती। अगर इस कंट्री पे कोई भी खतरा आता है तो समझ लेना कि वो खतरा डायरेक्ट टेक कंपनीज पर होगा। इस एक कंट्री के बर्बाद होने से सारी टेक कंपनीज फैल हो जाएंगी। अब क्यूरोसिटी तो आपके माइंड में भी आ रही होगी कि वो कंट्री है कौन सी और वो अकेले ही इस वर्ल्ड की डिमांड को कैसे पूरी करती है और ऐसी क्या चीज़ वो बनाती है जिसके ना होने से टेक कंपनीज बंद होने की कगार पे आ सकती है। जिस कंट्री की हम बात कर रहे हैं वो अमेरिका, रशिया और चाइना जैसा कोई डेवलप कंट्री नहीं है, बल्कि ईस्ट एशिया में एक छोटा सा देश है जिसकी पॉपुलेशन हमारे मुंबई सिटी से भी कम है। वो है ताइवान, जिसका चाइना के साथ कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है। मगर इस कंट्री को बचाने का काम इसकी एक company Taiwan semiconductor manufacturing company यानी TSMC करती है, क्योंकि ये कंपनी अकेले वर्ल्ड के 60% सेमीकंडक्टर की ज़रूरत को पूरा करता है। इस कंपनी के द्वारा बनाए गए चिप्स हर दिन और हर टाइम हमारे द्वारा यूज़ किए जा रहे हैं। हमारे द्वारा यूज़ किए जा रहे मोबाइल्स, लैपटॉप, कार्स, जेट्स और जितने भी आइटम जिनमें सेमीकंडक्टर का यूज़ होता है, इसमें TSMC company के द्वारा बनाए गए चिप्स का ही यूज़ किया गया है। ताइवान के नॉर्थ वेस्ट पर मौजूद यह TSMC company इन चिप्स का 92% खुद प्रोड्यूस करती है। आपकी इंफॉर्मेशन के लिए हम बता दें कि 10 नैनोमीटर से कम की सेमीकंडक्टर वाली चिप्स इस वर्ल्ड में केवल दो ही कंपनीज बनाती है। फर्स्ट तो है ताइवान की TSMC company और सेकंड है साउथ कोरिया की सैमसंग। यहाँ नैनोमीटर ट्रांसमीटर्स की लेंथ को रिप्रेजेंट करता है एंड 10 नैनोमीटर से कम थिकनेस वाली सेमीकंडक्टर इसलिए खास होते हैं क्योंकि इन चिप्स के अंदर मौजूद ट्रांजिस्टर्स की थिकनेस बहुत ही ज़्यादा कम होती है और इतनी कॉम्प्लिकेटेड चिप्स को डिज़ाइन करना और वर्ल्ड लेवल पर मैन्युफैक्चर करना सिर्फ और सिर्फ TSMC की ही बस की बात है। और इस टेक्नोलॉजी को ऑन करने से ही आज पूरी दुनिया इस एक छोटे से देश के सामने झुकती है। अब एक मिनट के लिए आप सोच के देखो कि अगर इस कंट्री पे कोई खतरा आता है तो जिससे इन सेमीकंडक्टर की प्रोडक्शन और सप्लाई चेन डैमेज हो जाए तो क्या होगा। जितनी भी टेक कंपनीज हैं वो बंद हो जाएंगी और स्टॉक मार्केट गिर जाएगा और वर्ल्ड में एक रिसेशन आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए अगस्त मंथ में जब यूएसए की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने ताइवान विजिट किया था, वहां वो TSMC के चेयरमैन मार्क ली से भी मिली थी। हालांकि चाइना इस खबर से बहुत ज़्यादा नाराज था, यहाँ तक कि यूएसए की प्रेसिडेंट TSMC के चेयरमैन से मिली, तो आप इसे समझ सकते हो कि अमेरिका के लिए TSMC company कितनी इंपॉर्टेंट है। और चाइना की बात ना मानने से चाइना ने ताइवान पर कुछ सैंक्शंस लगा दिया, मगर कब तक लगा था क्योंकि चाइना को भी अपनी टेक कंपनीज के लिए सेमीकंडक्टर की ज़रूरत होती है। अमेरिका हमेशा से ही ताइवान को प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि उसको पता है कि अगर वो ताइवान को प्रोटेक्ट नहीं करता है तो चाइना उसे अपने कब्जे में ले लेगा और ऐसा करने से वो उस सेमीकंडक्टर का मार्केट चाइना के हाथों में चला जाएगा और बाद में चाइना उसे अपनी मर्जी से रन करेगा और मन चाहा पैसा दुनिया से वसूलेगा। अमेरिका ने एक लॉ भी पास किया है, चिप्स एक्ट लॉ, जिससे अमेरिका में मौजूद जो भी कंपनी सब्सिडरी लेके चाइना के लिए सेमीकंडक्टर प्रोड्यूस कर रही है उनको वो बैंड कर देगा। तो इसे साफ तौर पर देखा जा सकता है कि ताइवान की एक कंपनी के लिए दो सुपर पावर्स के बीच कोल्ड वॉर चल रहा है। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा कि ये कंपनी इतनी खास बनी कैसे, इसलिए इसकी हिस्ट्री को भी हम जान लेते हैं। सिलिकॉन चिप्स को बनाने का इन्वेंशन अमेरिका में हुआ था और अमेरिका में मौजूद सिलिकॉन वैली का नाम भी इसके ऊपर ही रहा हुआ है। नाइन्टीज़ के टाइम जब अमेरिका इन चिप्स का बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब हुआ करता था, वह आज के टाइम इसका एक परसेंट हिस्सा भी आज अमेरिका में प्रोड्यूस नहीं किया जाता। इसका रीजन है कि नाइन्टीज एटी में इन चिप्स को प्रोड्यूस करने वाली अमेरिकन फर्म्स को बड़ी-बड़ी जापानी कंपनियों से हाई कंपटीशन करना पड़ रहा था। ऐसे में लगातार उनके प्रॉफिट में गिरावट आने लगी, जिसके कारण इन एक्सपेंसिव फर्म्स को हैंडल करना काफ़ी मुश्किल हो गया। और इसी मौके का फायदा उठाया ताइवान के एक फेमस बिजनेसमैन मॉरिस चैंग ने। मॉरिस चैंग उस समय यूएसए की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की फील्ड में पीएचडी कर रहे थे। वैसे तो वो पहले से ही टेक्सास इंस्ट्रूमेंट नेम की कंपनी की ग्रोथ के लिए काम कर रहे थे, लेकिन जब ताइवान गवर्नमेंट ने उन्हें अपनी semiconductor chip manufacturing industry के डेवलपमेंट की पोजीशन संभालने के लिए कहा तो उन्हें रियलाइज हुआ कि उनका हाई डिमांड वाली कंपनीज और एडवांस सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग फील्ड में काफ़ी ज़्यादा स्कोप है और वो इसके डेवलपमेंट में काफ़ी कंट्रीब्यूट कर सकते थे। इस तरह मॉरिस चैंग ने 1987 में ताइवान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी यानी tsmc की स्टार्टिंग की। स्टार्टिंग में चैंग ने लॉस उठाकर अपनी चिप्स को काफ़ी लो प्राइस पर बेचना स्टार्ट किया, क्योंकि वो इस स्ट्रेटजी की हेल्प से बड़े मार्केट को कैप्चर करना चाहते थे और अपने प्लान में मॉरिस चैंग सक्सेसफुल भी रहे। और आज यही रीज़न है कि आज tsmc semiconductor एक बड़े मार्केट को कैप्चर किए हुए है और पूरा वर्ल्ड उस पर डिपेंडेंट है। यहाँ तक कि आप एप्पल, टेस्ला, क्वालकॉम, इंटेल जैसी बड़ी-बड़ी कंपनीज भी tsmc के सेमीकंडक्टर पर डिपेंडेंट है। यहाँ तक कि लास्ट ईयर जब ग्लोबल चिप शॉर्टेज हुआ था तब हर चीज़ के प्राइसेस बहुत बुरी तरह से बढ़ गए थे, कार का प्रोडक्शन बहुत कम हो गया था और पूरी दुनिया में ही इसका असर दिखाई दिया। tsmc की सक्सेस और मैन्युफैक्चरिंग को देखकर अब बाकी कंट्रीज भी सेमीकंडक्टरिंग मेकिंग कंपनीज को आगे आने का मौका दे रही है और इंडिया ने भी इस पर काम करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि इंडिया को पता है कि आने वाले टाइम में सेमीकंडक्टर की डिमांड बढ़ने वाली है और ऐसे में अगर इंडिया इन चिप्स को बाहर से इंपोर्ट करता है तो उसके टेक गैजेट्स बहुत कॉस्टली होंगे और अगर चाइना ने ताइवान को कंट्रोल कर लिया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। इसी के चलते अपनी प्रॉब्लम को पहले से ही सुलझाने के लिए इंडिया ने सेमीकंडक्टर पर काम करना स्टार्ट कर दिया है। लेकिन रियलिटी यह भी है कि कोई भी कंपनी tsmc के लेवल तक पहुंच पाएगी तब तक TSMC बहुत आगे निकल चुकी होगी। यहाँ तक कि TSMC ने यह भी अनाउंस कर दिया है कि 2025 तक वो 2 नैनोमीटर जितनी पतली सुपर एडवांस semiconductor चिप्स बनाने में भी कामयाब हो जाएगी। वैसे आपको क्या लगता है कि फ्यूचर में कोई कंपनी TSMC को रिप्लेस कर पाएगी या नहीं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अगर इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस।